हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Devendra Kumar है और मैं आप लोगों के बीच आज एक नया ट्रेनिंग वीडियो के साथ उपलब्ध हूं जिसका टॉपिक है APAR अर्थात annual performance appraisal report. Annual performance appraisal report जिसको शॉर्ट में APR कहते हैं, यह एक प्रत्येक सरकारी कर्मचारी का बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है जिसमें प्रत्येक कर्मचारी के बारे में, उनकी परफॉर्मेंस के बारे में, उनके कार्य के बारे में और उनके जो achievement है उसके बारे में या उनके जो punishment है उसके बारे में चीज़ें दर्ज होती हैं। यह बहुत ही वाइटल टूल है जिसके माध्यम से किसी व्यक्ति का प्रमोशंस, डेपुटेशंस या अन्य जो पदोन्नति दी जाती है या किसी पद पे नियुक्ति की जाती है उसमें इसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है। APR के माध्यम से ही हम देखते हैं कि प्रमोशन के लायक है कि नहीं है। APR के माध्यम से ही हम अगर किसी का प्रमोशंस नहीं होता है तो MACP के लिए भी APR की ज़रूरत पड़ती है। तो ये तो APR क्या है ये आपको पता चला। अब हम जानेंगे कि APR के प्रकार क्या हैं। तो दो तरह के APRs हैं, जो गस्टेड ऑफिसर्स हैं उनके लिए APR की प्रक्रिया डिफरेंट है, जो नॉन गस्टेड कर्मचारी हैं उनके लिए APR की प्रक्रिया डिफरेंट है। गस्टेड अधिकारियों के लिए पूरा का पूरा ये जो प्लेटफॉर्म है, SPARROW प्लेटफॉर्म पे ऑनलाइन उनकी पूरी APR भरी जाती है, तो हम उस पर अब चर्चा नहीं करेंगे। हम चर्चा करेंगे नॉन गस्टेड अधिक कर्मचारियों के, जिसके APR के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इनका जो APR होता है वो प्रत्येक कर्मचारी का अलग-अलग होता है। जो कर्मचारियों की कैटेगरी है उसके हिसाब से उनकी APR के फॉर्म्स डिजाइन किए गए हैं। जैसे 1800 ग्रुप जो कैटेगरी है, इनका एक APR पहले जो working report हुआ करता था उनको 2009, 2019 ऑनवर्ड्स APR में कन्वर्ट किया कर दिया गया। तो अब इनको भी 2018 जो 1800 जीपी के कर्मचारी हैं उनका APR डिफरेंट है। जो क्लर्क हैं उनका APR की जो परफॉर्मा है वो डिफरेंट है। जो इंस्पेक्टोरियल रोल में है, चाहे वो CMI हो, WLI हो, वेलफेयर इंस्पेक्टर्स हो या TI हो या सिग्नल इंस्पेक्टर हो, ये सारे इंस्पेक्टर्स की जो कैटेगरी है इनके लिए APR का परफॉर्मा डिफरेंट है। जो स्टेनोग्राफर्स होते हैं, जो, जो कि PS जिनको आशुलिपि आता है, उनकी जो परफॉर्मेंस जज करने के लिए जो परफॉर्मा है वो डिफरेंट होता है। तो ये हमने, मैंने बताया आपको कि किस तरह से अलग-अलग कैटेगरी के कर्मचारियों के लिए अलग-अलग APR के परफॉर्मे होते हैं। इसी तरह से जो सुपरवाइजर्स हैं उनके लिए परफॉर्मा डिफरेंट है, ताकि उनके ट्रेट्स, उनकी जो विशेषताएं हैं उसको उसमें आसानी से दर्ज किया जा सके। तो ये तो हो गई टाइप ऑफ APRs। अब मैं आपको बताना, बताता हूं कि APRs की साइकिल क्या है। तो APR साल में एक बार भरा जाता है और यह जनरली फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक के साइकिल के बीच में होता है। लेकिन चूंकि अभी कोविड पीरियड चल रहा है तो इसमें बहुत सारी चीज़ें, टाइमलाइन जो है वो परिवर्तित की गई है ताकि किसी भी कर्मचारी को दिक्कत ना हो।
अब APR आप जब आप भरते हैं तो सबसे मुश्किल काम क्या होता है? अपने आप के बारे में लिखना सबसे मुश्किल काम होता है। तो APR में सबसे पहले कर्मचारी को अपने बारे में, अपने पूरे साल में जो उन्होंने परफॉर्मेंस दी है, जो टारगेट्स उनको दिए गए थे, उस टारगेट को मीट किया है, तो उस टारगेट्स के बारे में लिखना होता है। अगर किसी कर्मचारी को कोई इनाम मिला है, किसी कर्मचारी ने कोई बेहतरीन प्रदर्शन किया है, उनको कोई अप्रिशिएशन लेटर मिला है, तो वह भी कर्मचारी को चाहिए कि APR में दर्ज करे। ठीक है, तो ये बेसिक चीज़ें हैं। तो जब भी APR आप भर रहे हो तो बहुत ही तसल्ली से उसको भरना चाहिए, क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है। अपने बारे में सारी चीज़ें उसमें दर्ज करें और समय से जो भी टाइमलाइन है उसके तहत अपने APR को अपने सुपरवाइज़र को, जो आपके कंट्रोलिंग ऑफिसर हैं, reporting officer हैं, उनको समय से दे दे। फिर वो reporting officer से reviewing officer के पास जाता है, reviewing officer से एक्सेप्टिंग ऑफिसर्स के पास जाता है। यह ग्रेड पे के हिसाब से डिसाइडेड होता है। सपोज अगर कोई कर्मचारी 1800 ग्रेड पे में है, ग्रुप डी कर्मचारी है, तो वो अपना APR लिखकर अपने जो इंचार्ज हैं, जैसे अगर वो pointsman है तो उसका चीफ यार्ड मास्टर या टीआई जो भी इंचार्ज है उनको देगा। अगर कोई सफाई वाला है तो वो उसका जो सीएचआई है उसको देगा। वैसे ही अगर कोई प्यून है तो उसका जो चीफ ओएस है उसको देगा, और उसके बाद वो चीफ ओएस या जो उनके सुपरवाइजर हैं वो उस पर reporting officer के रूप में कार्य करेंगे, और जो जूनियर स्केल या सीनियर स्केल अधिकारी जो उनके अंदर ये कार्यरत हैं वो उनको फाइनल APR दे देंगे। इसी तरह से अगर जहाँ पे ग्रेड पे बयालीस सौ यानी सुपरवाइजर ग्रेड के कर्मचारी हैं तो उनका जो ACR है या APR है उसको जो छियालीस सौ ग्रेड पे के सुपरवाइजर इंचार्ज हैं वो लिखेंगे reporting officer के रूप में, और उसके बाद जो नेक्स्ट स्केल होगा उनका जूनियर या सीनियर स्केल अधिकारी का वो उस पर लिखेंगे एज ए reviewing officer, और जेजी लेवल तक अर्थात जो आपके ब्रांच ऑफिसर हैं वो आपके एक्सेप्टिंग अथॉरिटी होंगे। वैसे ही छियालीस सौ में आप देखेंगे कि accepting authority generally SAG officer या एडीआरएम्स होते हैं। तो ये तो मैंने आपको बताया कि चैनल ऑफ APR क्या रहेगा, ठीक है। खासकर जो ग्रुप डी कर्मचारी हैं वो APR अपने समय से नहीं भरते, उनको लगता है कि APR से मुझे क्या होने वाला है, लेकिन ये बहुत ही गलत धारणा है। आवश्यकता इस बात की है कि जब भी APR भरने का आपका टाइम है ज़रूर APR भरे, क्योंकि जब आपका promotion होने वाला होगा तो यही APR आपका काम आएगा। बिना APR की कोई भी जो डीपीसी होती है, जो डिपार्टमेंटल promotion कमेटी होती है, वो आपका promotion नहीं कर सकती है। ना ही APR के अभाव में आपको MACP का लाभ मिल सकता है। तो हर एक कर्मचारी को ध्यान रखना चाहिए कि समय जैसे ही आपका आता है आप APR जरूर भरें और उसको APR की कॉपी भरने के बाद आप ज़रूर प्राप्त करें। यह प्रावधान 2009 में जो Devdutt versus Union of India था, केस था, उसके आधार पे सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया था कि कर्मचारियों को या अधिकारियों को जो APR होता है उसकी एक कॉपी प्रदान की जाए। उसके बाद से 2010 में एक इसके लिए पॉलिसी बनी और उस साल से 2010 ऑनवर्ड्स जितने भी APR हैं उसकी कॉपी कर्मचारी अधिकारियों को दी जाती है। तो आप एक कॉपी अपने पास ज़रूर रखें, वो आपके कैरियर प्रोफाइलिंग के लिए, प्रमोशंस के लिए, ट्रांसफ़र के लिए, कहीं आप डेपुटेशन डालते हैं उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। अब इसके अलावा आपको एक और भी जानकारी हम देना चाहते हैं कि अगर मान लीजिए कि आपका APR के जो रैंकिंग है, जो मार्किंग है या जो, जो आपके ग्रेडिंग्स दिए गए हैं वो आपको लगता है कि जो आप परफॉर्मेंस दे रहे हैं उसके हिसाब से नहीं है, तो आप इसमें प्रावधान किया गया है कि कर्मचारी या अधिकारी APR में जो ग्रेडिंग है उसके बाबत अपना representation दे सकते हैं। तो जब भी ऐसा लगता है आपको कि आपकी जो ग्रेडिंग है वो उचित नहीं दी गई है तो आप अपना representation ज़रूर करें और उसको, उसका representation के बाद representation जो डिसाइड होता है उसकी भी कॉपी अपने पास ज़रूर रखें। तो ये APR के बारे में मैंने आप सभी को बताया और मुझे लगता है कि आप सभी को इससे जानकारी मिली होगी। मैं इसके बारे में एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें डिटेल्स दूंगा और इस वीडियो के अंत में जितने भी APR रिलेटेड परफॉर्मे हैं, पॉलिसीज़ हैं, वो भी मैं इंक्लूड करूंगा। और अगर आपको अच्छा लगता है या कोई इसमें डाउट होता है तो आप अपने कमेंट सेक्शन में आप हमें कमेंट दे सकते हैं, जिससे मैं उसको रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा। Thank you.